Hello friends, this is Rohit and welcome to Rohit Maths Classes. हम इस वीडियो में जानेंगे गुणनखंड निकालने का, ठीक है, गुणनखंड कैसे निकालेंगे, ठीक है। जब इस टाइप जब इस टाइप का इक्वेशन रहेगा तो हम गुणनखंड कैसे निकालेंगे। देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, फर्स्ट और लास्ट को मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। फर्स्ट और लास्ट को जब मल्टीप्लाई करेंगे यानी टू एक्स स्क्वायर और सिक्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आ जाता है, ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आ जाता है, ठीक है। ट्वेल्व एक्स स्क्वायर आ जाता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इस बीच वाला जो है ना सेवन एक्स, ठीक है, सेवन एक्स को ऐड करें या सब्ट्रैक्ट करें कि उसका जो मल्टीप्लाई इस दोनों के, इस मतलब टू एक्स स्क्वायर के और सिक्स के मल्टीप्लाई के बराबर आ जाए। देखिए मान लीजिए सेवन एक्स है, सेवन एक्स को किस मतलब सेवन एक्स में क्या, सेवन एक्स में क्या जोड़े या क्या घटाए कि ठीक है इस दोनों का मल्टीप्लाई हो जाए, ठीक है। देखिए मतलब से बोला सेवन एक्स में कौन दो संख्या को जोड़े कि सेवन एक्स हो जाए, कौन कौन किस दो किस दो संख्या को घटाए जिससे सेवन एक्स हो जाए, और वो भी प्लस में, ठीक है। देखिए क्या करेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, इसको लिखेंगे टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। देखिए टू सिक्स टू ना सिक्स टू जा ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व एक्स स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ हमारा क्या है सेवन एक्स, हमको क्या लाना है सेवन एक्स, जोड़ने पर सेवन एक्स आना चाहिए और मल्टीप्लाई करने पर ट्वेल्व आना चाहिए, ठीक है। तो क्या लेंगे, देखिए four x plus three x plus six. देखिए अगर हम इस दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं फोर थ्री फोर एक्स और थ्री एक्स को, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व और x x twelve x square हो जाएगा, जो इसके दोनों के मल्टीप्लाई के बराबर हो जाएगा, और ऐड करते हैं तो सेवन एक्स हो जाएगा, ठीक है। फिर हम लोग क्या करेंगे, फैक्टर ले लेंगे, फैक्टर को क्या क्या कॉमन ले लेंगे। देखिए इसमें टू एक्स स्क्वायर है, इसमें फोर एक्स है, इसमें टू एक्स कॉमन ले लेंगे तो एक्स बच जाएगा, इसमें टू बच जाएगा। देखिए टू एक्स को कॉमन ले लिए हम, तो यहाँ पर हमारा एक्स बच गया और इसमें हमारा टू बच गया, ठीक है। फिर बीच में यहाँ प्लस है, यहाँ प्लस दे देंगे, ठीक है। फिर यहाँ पर थ्री देंगे और थ्री इसमें कॉमन ले तो एक्स बच गया और इसमें सिक्स में थ्री से डिवाइड करेंगे तो टू बच जाएगा। देखिए ये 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 और ये हमारा सेम हो गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, two x two x plus three, ठीक है, और इंटू एक्स प्लस टू, इस प्रकार हमारा फैक्टर यानी गुणनखंड निकल गया। फिर हम लोग आते हैं दूसरे क्वेश्चन में। दूसरे क्वेश्चन में सेम वही करना है। देखिए x square plus five x plus six है, पहले और दूसरा क्वेश्चन को सॉरी फर्स्ट और लास्ट को अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाता है सिक्स एक्स स्क्वायर, और किस दो संख्या को जोड़ेंगे तो फाइव एक्स हो जाएगा। देखिए तो एक्स स्क्वायर प्लस देखिए three x plus two x को जोड़ते हैं तो फाइव एक्स हो जाएगा, और मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा थ्री टू जाए सिक्स एक्स स्क्वायर, जो हमारा दोनों को मल्टीप्लाई करने पर इसको मल्टीप्लाई करने इसको तो आता ही है, ठीक है। तो हमारा हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसमें से x को कॉमन ले लेंगे तो क्या हो जाएगा x प्लस थ्री, फिर इसमें प्लस टू को कॉमन ले लेंगे, क्या हो जाएगा x प्लस थ्री, अब हमारा हो जाएगा x plus two into x plus three. इसी प्रकार मतलब ऐसा अगर इक्वेशन रहे तो आराम से हम बना सकते हैं, ठीक है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, और वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और दोस्तों के साथ शेयर कर दे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।